HELLO FRIENDS, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study session with HM में। तो फ्रेंड्स, आज हम RBSE CLASS 10TH ENGLISH GOLDEN RAYS chapter number 4 the tale of the bishnois इसको स्टार्ट करेंगे। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि प्रत्येक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। The tale of the bishnois, इसका अर्थ होता है बिश्नोइयों की कहानी। टेल यानी क्या होता है? कहानियाँ, है ना। ये जो the tale of the bishnois chapter है वो माधव धनंजय गाडगिल द्वारा लिखा गया है। तो सबसे पहले अपन अबाउट द ऑथर के विषय में जानेंगे। Madhav Dhananjay Gadgil, born 1942, is an Indian ecologist, academician, writer, columnist and the founder of the Center of Ecological Science. यानी माधव धनंजय गाडगिल जन्म 1942 एक भारतीय पारिस्थितिकी विज्ञानी, शिक्षाविद, लेखक, स्तंभकार तथा पारिस्थितिकी विज्ञान केंद्र के संस्थापक हैं। He is a, he is a recipient of the Volvo Environment Prize. आपने वॉल्वो पर, पर्यावरण पुरस्कार प्राप्त किया है। The government of India awarded him the fourth highest civilian award of the Padma Shri in 1981 and also the Padma Vibhush-, Padma Bhushan in 2006. Bharat सरकार ने चौथा उच्चतम नागरिक अलंकरण पद्मश्री 1981 में तथा 2006 में इनको पद्म भूषण भी दिया था। ठीक है, ये तो हुआ अपना अबाउट द ऑथर। अब अपन जानेंगे अबाउट द लेसन या अबाउट द टेक्स्ट। ठीक है, This tale is about the Bishnoi community that brought a drastic change in the ecology of Marwar in Rajasthan. यह कहानी बिश्नोई समुदाय के बारे में है। किसके बारे में है? बिश्नोई समुदाय के बारे में है, जो राजस्थान के मारवाड़ क्षेत्र की पारिस्थितिकी में अभूतपूर्व परिवर्तन लाए थे। This area had been very dry for centuries, where trees and animals were not in a sufficient number. यह क्षेत्र शताब्दियों से अत्यधिक शुष्क रहा था। यहाँ वृक्ष व पशु पर्याप्त संख्या में नहीं थे। The Bishnoi sacrificed their lives to guard the Khejdi trees and did a big plantation in the area. बिश्नोइयों ने खेजड़ी वृक्षों की रक्षा के लिए अपने प्राणों का बलिदान किया तथा इन इस क्षेत्र में अत्यधिक पौधारोपण किया। They contributed a great deal to protect birds and animals. पक्षियों व जानवरों की रक्षा के लिए उन्होंने अत्यधिक योगदान किया।
ये था अपना अबाउट द लेसन। अब अपन अपने मेन चैप्टर पे चलते हैं, the tale of the bishnois, ठीक है। क्या लिखा है? Today Marwar is a treeless waste of sand and rocks. Rocks यानी क्या होता है? अपनी चट्टानें, ठीक है ना। आज मारवाड़ रेत और चट्टानों की वृक्ष विहीन बंजर भूमि है। आज मारवाड़ कैसा है? Today Marwar is a treeless waste of sand and rocks. The only growing things are thorny shrubs, a few tufts of short rough grass and an occasional stunted bay और बबूल ट्रीज। यानी कि यहाँ उगने वाली चीज़ों में कांटेदार झाड़ियाँ, छोटी मोटी घास के गुच्छे और संयोगवश अर्ध विकसित बेर तथा बबूल के वृक्ष हैं। कहाँ पर? मारवाड़ में। बट इनक्रेडिबली, इनक्रेडिबली मतलब विश्वसनीय, you can even in this desert come across the old village with groups of wells grown khejdi trees. किंतु तुम्हें अविश्वसनीय रूप से इस रेगिस्तान में भी पूर्ण रूप से बड़े हुए खेजड़ी के वृक्षों के कुंजों वाला एक मात्र गांव मिल सकता है, ठीक है ना। इस, इस मारवाड़ क्षेत्र में जो एक बंजर क्षेत्र है, इसमें भी तुम्हारे को एक गांव ऐसा मिल जाएगा जहां पर खेजड़ी के जो वृक्ष हैं उनमें भरपूरी मिलेगी। This cousin of the babool is the Kalpavriksha, the tree that fulfills all wishes. है बबूल की जाति का यह वृक्ष, खेजड़ी का वृक्ष, कल्प वृक्ष सभी प्रकार की इच्छाओं को पूरा करने वाला है, है ना। A full grown camel can enjoy a midday siesta in its shade. Its foliage nourishes goat, sheep, cattle and camel. एक पूर्ण वयस्क ऊंट इसकी छाया में दोपहर में आराम कर सकता है। किसके? इस कल्प वृक्ष के, जिसे हम खेजड़ी का वृक्ष भी कहते हैं। इसकी पत्तियां और टहनियां बकरी, भेड़, गाय, बैलों और ऊंट को पोषण प्रदान करती है। Its pods can be made into a delicious curry and its thorns guard the farmers' fields against marauding animals. क्या लिख रखा है? इसकी खेज यानी कि खेजड़ी की फली से स्वादिष्ट कढ़ी बनाई जा सकती है। खेजड़ी की जो फली होती है उससे कढ़ी बना सकती है, कढ़ी बनाई जा सकती है और इसके कांटे किसानों के खेतों की उन्हें उजाड़ने वाले पशुओं से रक्षा करते हैं। Once upon a time, the desert of Marwar had not yet conquered the vast, the sorry, vast territory over which it holds sway today.
किसी समय मारवाड़ का रेगिस्तान इतने विशाल क्षेत्र में फैला हुआ नहीं था जितना कि आज उसके प्रभाव में है, है ना। Even though the climate was the same as it is today, यद्यपि उस समय की जलवायु भी वैसी ही थी जैसे कि आज है। The land was covered by thousands upon thousands of khejri trees. भूमि हजारों हजारों खेजड़ी के वृक्षों से ढकी हुई थी। And there was plenty of ber, ker and sangri. और बेर, केर और सांगरी के वृक्ष प्रचुर मात्रा में थे। प्लेंटी यानी भरपूर या प्रचुर। These plains were home to thousands of antelopes, blackbuck, chinkara and nilgai. ये मैदान हजारों बारहसिंघों, काले हिरणों, चिंकारा और नील गायों के रहने के स्थान थे। And on this bounty and on this bounty lived the tribal Bhils, यानी कि और इस विपुलता के क्षेत्र में आदिवासी भील रहते थे। कहाँ पर? ये मारवाड़। बोल रहा है कवि, कवि बता रहे हैं कि आज जितना ये मारवाड़ जो है, जैसा लगता है ना बंजर, ये पहले वैसा नहीं था। यहाँ पर ये सारी परिस्थितियाँ थी, चिंकारा, नील गाय और ये इसके मैदान में घूमते फिरते थे और जो खेजड़ी ट्रीज, बेर, केर एंड सांगरी ये उगते रहते थे। कहाँ पर? मारवाड़ के वहाँ पर। पहले ऐसा नहीं था, लेकिन आज ऐसा है। About 3000 years ago, लगभग 3000 वर्ष पहले, hordes of cattle keepers began to pour into Indian from West and Central Asia. पश्चिम एशिया तथा मध्य एशिया से बड़ी संख्या में पशुपालक, पशुपालक यानी पशुओं को पालने वाले भारत में आने लगे। Some of them spread into Marwar, उनमें से कुछ मारवाड़ में फैल गए। The Bhils resisted their encroachment, but the invaders, but the invaders had horses and superior weapons and pretty soon took care of the Bhils. यानी कि भीलों ने उनके अतिक्रमण का प्रतिरोध किया, यानी वो इतने ज-, इतनी ज़्यादा संख्या में आए थे तो भीलों ने उनका अन-, अतिक्रमण का प्रतिरोध किया कि भाई इतना मत आओ। किंतु आक्रमणकारियों यानी इन्वेडर्स के पास घोड़े एवं श्रेष्ठ हथियार थे और शीघ्र ही उन्होंने भीलों पर काबू पा लिया। यानी उन्होंने जो इन्वेडर्स थे ना, जो कौन आए थे, पशुपालक, कहाँ से, वेस्टर्न वहाँ से, तो उन्होंने भीलों पर भी क्या कर लिया, काबू कर लिया। In any case the land appeared boundless and the Bhils retreated a little toward the Aravallis.
फिर भी भूमि असीमित प्रतीत होती थी और भी लोग अरावली पर्वत की ओर कुछ पीछे हट गए थे, मतलब अरावली पर्वत से थोड़ा पीछे हट गए थे। The population, the population of Marwar was on the increase. Marwar की जनसंख्या में वृद्धि हो रही थी, है ना। यदि एक जगह है उसमें और ज़्यादा लोग आते जाएँगे आते जाएँगे तो उसकी जनसंख्या में वृद्धि होगी, है ना। तो ये ऐसा ही कहाँ पर हुआ, मारवाड़ में हुआ कि अतिक्रमण आए, यानी कि इन्वेडर्स आए कहाँ पर, मारवाड़ की भूमि के अंदर, और वहाँ पर अभी एरिया भर गया। बट एज सेंचुरीज पास्ड, किंतु ज्यों ज्यों शताब्दियाँ व्यतीत होती गईं, the large herds of cattle, the large herds of cattle began to affect the vegetation. किंतु ज्यों ज्यों शताब्दियाँ व्यतीत होती गईं, यानी बीतती गईं, पशुओं के बड़े समूह वनस्पति को प्रभावित करने लगे। पशुओं के जितने भी बड़े समूह थे ना, वो वनस्पति को प्रभावित करने लगे। किस प्रकार से? उनको खाकर, ठीक है। The seedling and sapling were grazed down and had little chance to grow. क्या बोल रहे हैं? अंकुरित पौधे और छोटे पौधे पशुओं द्वारा चल लिए गए और उनके उगने की नगण्य संभावना थी। Invaders and the tribal Bhils found less and less to sustain themselves. आक्रमणकारियों तथा जनजातीय भीलों को अपना अस्तित्व बनाए रखना कठिन प्रतीत होने लगा, क्योंकि वहां पर सबके सब क्या हो गया था, खत्म होना, खत्म हो रहा था। फाइनली अंत में the thirteenth century AD saw the final conquest of the Bhils by the Rathores of Kannauj. क्या बोल रहे हैं? अंत में तेरहवीं शताब्दी ईसा के पश्चात ने कन्नौज के राठौड़ों द्वारा भीलों पर अंतिम विजय देखी। भीलों पर क्या देखी? अंतिम विजय देखी। The Rajput now ruled the whole of Marwar. अब संपूर्ण मारवाड़ पर राजपूतों का शासन हो गया। In the year 1451 AD during the reign of Rao Jodhaji, सन 1451 में राव जोधाजी, जो सबसे वीर राठौर राजाओं में से एक थे, one of the bravest of the Rathore kings, an extraordinary child was born in the village of Pipasar. यानी कि सन 1451 में राव जोधाजी, जो सबसे वीर राठौर राजाओं में से एक थे, के शासनकाल में पीपासर गांव में एक असाधारण बच्चे का जन्म हुआ। कहाँ पर? पीपासर गांव में। His father was the headman Thakur Lohat and his mother was Hamsa Devi.
उसके पिता सरदार ठाकुर लोहट और उसकी माता हंसा देवी थी, उस एक्स्ट्राऑर्डिनरी बच्चे की, ठीक है ना। The boy was called Jambaji. लड़के को जम्बाजी पुकारा जाता है ना। वो एक्स्ट्राऑर्डिनरी बॉय का नाम क्या था? Jambaji. As a little boy, जब वह छोटा था, as a little boy he was given the task of looking, looking after his father's large herd, large herd cattle and sheep. क्या बोल रहा गया? जब वह छोटा था तो उसे अपने पिता के मवेशी तथा भेड़ों के बड़े झुंड को चराने का काम दिया गया। It was great fun to take the animals out grazing. पशुओं को चराने के लिए ले जाना। Lie in the shade of a khejri trees, tree and watch the herds of black buck. क्या बोल रहे हैं इस लाइन का मतलब समझिए बहुत अच्छी तरीके से। जब वह छोटा था तो उसे अपने पिता के मवेशी तथा भेड़ों के बड़े झुंड को चराने का काम दिया गया। पशुओं को चराने के लिए ले जाना, खेजड़ी के वृक्ष की छाया में लेटना और काले हिरणों के झुंड को देखना बहुत आनंददायक था। किसके लिए? जम्बाजी के लिए। Jambaji was fascinated by the lithe grace of this handsome antelope and thought there that there was no sight more enthralling than fight between two well-grown stags. यानी कि इस तेज चलने वाले पशु, इस तेज चलने वाले पशु हिरण की शानदार चाल जम्बाजी को अत्यंत रुचिकर लगती थी और सोचता था कि दो वयस्क बारह सिंगों की लड़ाई के दृश्य से अधिक सुंदर कोई दूसरा दृश्य नहीं था। When Jambaji was 25 years old, जब जम्बाजी 25 वर्ष के हो गए, a great disaster overtook the whole region, whole region, यानी कि जब जम्बाजी 25 वर्ष के हो गए तो पूरे क्षेत्र में एक बड़ी आपदा आई। The small quantity of rain that used to come regularly ceased altogether. अल्प मात्रा में वर्षा जो नियमित रूप से आया करती थी वह बिल्कुल ही बंद हो गई, अर्थात वर्षा बिल्कुल ही नहीं हुई, है ना, ये बात कह रहे हैं यहाँ पर। क्या लिख रखा है? The worst sufferer were the cattle. सबसे अधिक कष्ट पशुओं को हुआ। In the first year of drought, सूखे के प्रथम वर्ष में, they could eat the bajra straw stored the in the houses, यानी कि सूखे के प्रथम वर्ष में वे घर में रखे हुए बाजरे के भूसे को खाते थे। कौन? इंसान लोग। The second year was very bad. दूसरा वर्ष बहुत खराब था। There was not a blade grass left standing anywhere. कहीं पर भी घास का एक तिनका भी नहीं दिखाई देता था। People hacked at any trees they could find and fed the animals on the leaves. कोई भी वृक्ष जो लोगों को मिलता था काट देते थे और उसकी पत्तियाँ पशुओं को खिलाते थे। But even so there was not enough browse for all the hungry all the hungry animals. यानी कि किंतु फिर भी समस्त भूखे पशुओं के लिए पर्याप्त चारा नहीं मिलता था। And the drought continued for eight consecutive years. और यह सूखा लगातार आठ वर्षों तक रहा। The people had hacked and hacked the last bit of foliage from all the trees. यानी कि लोग समस्त पेड़ों की पत्तियों एवं शाखाओं के अंतिम टुकड़ों तक को काटते रहे। Which finally began to dry up. काटते रहे जो कि अंत में सूखने लगे। When the stored grain was exhausted, people ate khejdi pods and the flour of dried ber, dried ber seeds. यानी जब एकत्रित किया हुआ अनाज समाप्त हो गया तो लोग खेजड़ी की फलियों तथा सूखे हुए बेर के बीज यानी गुठली के आटे को खाने लगे। When this too was exhausted, क्या लिख रखा है? When this too was exhausted, यानी जब ये भी समाप्त हो गया, they tore the bark of the sangri trees and powdered and cooked it. जब यह भी समाप्त हो गया तो लोगों ने सांगरी के वृक्षों की छाल उतारी, इसको पीसकर आटा बनाया और इसे पकाया। They hunted every one of the starving black bucks and finally they abandoned all hope and migrated in masses. उन्होंने प्रत्येक भूखे मरते हुए काले हिरण का शिकार किया और अंत में उन्होंने सभी आशाएँ छोड़ दी और बड़ी मात्रा में पलायन किया। Tens of thousands of cattle perished, perished यानी होता है नष्ट ऑन the वे. मार्ग में हजारों पशुओं की मृत्यु हो गई जब वे पलायन करते थे। By now the whole country was barren. इस समय तक पूरा प्रदेश बंजर हो चुका था। There, there was not a tree in sight for miles together. यानी अनेक मीलों तक एक भी वृक्ष नहीं था। Nor a single cow or a black buck.
अनेक मीलों तक एक भी वृक्ष, एक भी गाय और एक भी काला हिरन दिखाई नहीं देता था। The only people to hold on were big landlords like Jambaji's father with the with huge stores of bajra that somehow lasted through the difficult times. यानी केवल ऐसे ही बड़े व्यक्ति वहाँ रुके रहे जो बड़े जमींदार थे, जैसे जम्बाजी के पिता, जिनके पास बाजरे का बड़ा भंडार था, जो कि कठिन समय में जैसे तैसे चल रहा था। अगला, अगले वीडियो में हम आगे का चैप्टर कवर करेंगे। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक।